नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है विनीत सागर। आज हम डिस्कस करेंगे BHIL PRADESH के बारे में। देखिए, राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र एंड गुजरात स्टेट के कुछ रीजन्स में BHIL community रहते हैं। 2017 से इनका डिमांड है दोस्तों, इनको अलग सा एक स्टेट चाहिए BHIL PRADESH करके। तो आज इस वीडियो में इस टॉपिक के ऊपर हम इन डिटेल डिस्कस करेंगे। एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव में जितने भी पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है वो हम डिस्कस करेंगे। शुरुआत करते दोस्तों, BHIL PRADESH as a separate state for tribal people in western India का डिमांड काफ़ी सालों से दोस्तों, आजकल ये डिमांड फिर से रेज हो रहा है। इन्होंने एक पॉलिटिकल पार्टी बनाया था दोस्तों, भारतीय ट्राइबल पार्टी करके, ये गुजरात में बेस्ड है। इनका कहना यह है BHIL PRADESH करके एक सेपरेट स्टेट कार्व आउट करना चाहिए 39 डिस्ट्रिक्ट्स में से, और ये 39 डिस्ट्रिक्ट्स चार स्टेट्स में स्प्रेड है। 16 गुजरात में है, 10 राजस्थान में है, 7 मध्य प्रदेश में है और 6 महाराष्ट्र में है। अब थोड़ी सी हिस्ट्री चेक कर लेते हैं दोस्तों। BHIL PRADESH as a separate state for tribals का डिमांड पहली बार 1913 में हुआ था आफ्टर द मनगाट मसेकर, और ये डिमांड किए थे Bhil social reformer and spiritual leader Govind Guru ने। मंगाट मसेकर के बारे में बात करें तो दोस्तों, इसे कभी-कभी आदिवासी जलियांवाला भी बोलते हैं। ये जलियांवाला बाग मसेकर के 6 साल पहले हुआ था और इस पर हंड्रेड्स ऑफ भील ट्राइबल्स को मार दिए थे ब्रिटिश फोर्सेस ऑन नवंबर 17 1913। कहाँ पे? In the hills of Mangat on the border of Rajasthan and Gujarat. तो ध्यान दीजिएगा, मनगट हिल्स कहाँ पे है? राजस्थान एंड गुजरात के बॉर्डर पर है। इंडिपेंडेंस के बाद BHIL PRADESH का जो डिमांड है काफी बार रेस हुआ था। अब दोस्तों भील ट्राइब के बारे में कुछ बेसिक डिटेल्स। भील्स और भील्स एक Indo Aryan speaking ethnic group है जो वेस्ट इंडिया से बिलोंग करते हैं। ये लोग भील लैंग्वेजेस यूज करते हैं। भील लैंग्वेजेस एक सब ग्रुप आप बोल सकते हो western zone of the Indo Aryan languages का। वैसे आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कौन कौन सा लैंग्वेजेस है इंडो आर्यन लैंग्वेजेस। 2013 के हिसाब से भील्स लार्जेस्ट ट्राइबल ग्रुप थे इंडिया में। वैसे भील्स को indigenous people of the states of Gujarat, Madhya Pradesh, Chhattisgarh, Maharashtra and Rajasthan कहते हैं। Western Deccan regions and central India में भी ये लोग रहते हैं। इवन त्रिपुरा में भी है on the border with Bangladesh. वैसे भील शब्द का मतलब क्या होता है? It is derived from wheel. Wheel का मतलब होता है दोस्तों बो या फिर धनुष। द्रविडियन लैंग्वेज में व्हील या विल मतलब होता है धनुष। इसी व्हील से डिराइव हुआ है भील। वैसे राजस्थान में राणा पूंजा भील करके एक योद्धा को लोग याद करते हैं जिन्होंने महाराणा प्रताप के साथ मुगल्स को डिफीट किए थे। और राणा पूंजा भील का एक portrait royal insignia of Mewar and Mayo college में इंस्क्राइब्ड है। ये है दोस्तों वो दो इंसिग्निया, ये कॉलेज का इंसिग्निया है, इसमें आप देख सकते हो राणा पूंजा भील का एक पोर्ट्रेट इंस्क्राइब्ड है।
2013 के हिसाब से BHIL community का जो टोटल पॉपुलेशन 1.7 करोड़ है दोस्तों इंडिया में। इनका major source of income agriculture and animal husbandry है, पोल्ट्री एंड लेबर भी करते हैं और इनको हैंडलूम मैन्युफैक्चरिंग में काफ़ी नॉलेज है। इनके इंडिपेंडेंस एंड रूल को सेफगार्ड करने के लिए इन्होंने मुगल्स, मराठा, ब्रिटिश के अगेंस्ट भी फाइट किया है। अब दोस्तों भील ट्राइब से रिलेटेड एक न्यूज काफी साल पहले भी आया था, जब सरदार सरोवर डैम प्रोजेक्ट चल रहा था नर्मदा नदी के ऊपर। देखिए जब भी एक नदी के ऊपर डैम कंस्ट्रक्ट करते हैं तो आप सबको पता ही होगा काफी सारा एरिया जो है इस तरह पानी के नीचे आ जाएगा, क्योंकि डैम जो है पानी को रोकेगा तो पानी पूरा इस तरह स्प्रेड हो जाएगा। अब ये जो लैंड एरिया ना दोस्तों जो पानी के नीचे आया, इधर काफी सारे भील ट्राइब्स के लोग भी रहते थे। इनका रीसेटलमेंट तो डिस्कस किया था पर अभी तक ये कंप्लीट नहीं हुआ है। नर्मदा बचाओ आंदोलन के बारे में आपने सुना ही होगा ना दोस्तों, ये उसी के लिए था जितने लोगों का लैंड चला गया डैम प्रोजेक्ट के कारण उसको रीसेटल करवाने के लिए। वैसे आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, नर्मदा बचाओ आंदोलन को लीड करने वाला एक वुमन थी, एक इंडियन सोशल एक्टिविस्ट, उनका नाम क्या है? अब दोस्तों finally why they are demanding separate state. देखिए अर्लियर डूंगरपुर, बांसवाड़ा, उदयपुर रीजन जो अभी राजस्थान में है और गुजरात एंड मध्य प्रदेश, ये सब एक सिंगल एंटिटी था। बट इंडिपेंडेंस के बाद ट्राइबल मेजोरिटी रीजन्स को अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज ने डिवाइड किया, इसलिए tribal people organise and unite नहीं करने के लिए। इस वजह से जितने भी भील ट्राइब के लोग थे वो अलग-अलग जगहों में चला गया, बेसिकली माइग्रेट कर दिया। और सेवरल यूनियन गवर्नमेंट्स अलग-अलग laws, benefit schemes, committee reports वगैरह लेके आया ट्राइबल्स के ऊपर, बट इनके एग्जीक्यूशन एंड इंप्लीमेंटेशन ठीक से नहीं हुआ। अब भील पीपल नाराज है दोस्तों। ये लोग अब ये चाहते हैं जितने लोग ओरिजिनल प्लेस से माइग्रेट होकर दूसरे जगह पर गया है या फिर अलग-अलग स्टेट्स में जो स्प्रेड है वो सब वापस एक साथ ओरिजिनल प्लेस में आ जाए, वो भी फुल डिग्निटी के साथ। इसके लिए उन्हें एक सेपरेट स्टेट की जरूरत है। वैसे देखा जाएगा तो हमारी संविधान का फिफ्थ शेड्यूल में under article 244 clause 1 tribal interest को प्रोटेक्ट करने के लिए काफी सारे प्रोविजंस हैं। पर देखिए रूलिंग पार्टीज केवल एश्योरेंसेस देते हैं कि ट्राइबल इंटरेस्ट को हम प्रोटेक्ट करेंगे, आपके लिए कुछ करेंगे, पर ऑन ग्राउंड में कुछ इंप्लीमेंटेशन ठीक से नहीं हुआ है। और एक एक्ट है दोस्तों, provisions of panchayat extension to scheduled areas act 1996, जिसे पेसा एक्ट भी बोलते हैं। राजस्थान गवर्नमेंट इस लॉ को 1999 में अडोप्ट भी किया था और रूल्स प्रमुलगेट किए थे 2011 में। पर अभी तक मतलब 25 साल बाद भी उधर के जो भील ट्राइब के लोग हैं उनको ये लॉ के बारे में मालूम तक नहीं है। मेरा कहने का मतलब है भील ट्राइब्स का डेवलपमेंट के लिए, इनके इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए हमारी संविधान में भी प्रोविजन है और अलग-अलग लॉज भी एनैक्ट किया है गवर्नमेंट की तरफ से, बट ये सब का जो execution and implementation on ground में ठीक से नहीं हुआ है, इसलिए भील ट्राइब्स नाराज है।
ऐसा कह रहा है दोस्तों, उधर के जो एमएलए से, मिनिस्टर से, इन्हें भी प्रॉपर नॉलेज नहीं है इन लॉज के बारे में। तो भारतीय ट्राइबल पार्टी का one of the main objective है दोस्तों सेपरेट BHIL PRADESH, जिससे उनका इंटरेस्ट प्रोटेक्टेड रहे, उनके जितने लोग अलग-अलग States में बटे हुए हैं उन्हें एक साथ वापस ले आए और इनका ओवरऑल डेवलपमेंट भी हो जाए। तो इसके लिए भारतीय ट्राइबल पार्टी काफ़ी सारे मीटिंग्स एंड गैदरिंग्स ऑर्गेनाइज कर रहा है ट्राइबल्स को मोबिलाइज करने के लिए और अवेयरनेस फैलाने के लिए। तो दोस्तों दैट्स इट। आई होप आपको पूरा इशू समझ में आया होगा। अब हम ये डिस्कस करेंगे अब तक इंडिया में कितनी जगहों से सेपरेट स्टेटहुड का डिमांड आया है। हम जम्मू एंड कश्मीर से शुरू करेंगे दोस्तों। देखिए, जम्मू एंड कश्मीर में पानून कश्मीर करके एक रीजन से सेपरेट स्टेटहुड का डिमांड आया था। फिर उत्तर प्रदेश में वेस्टर्न साइड में हरित प्रदेश का डिमांड आया था। फिर अवध करके एक सेपरेट स्टेटहुड का डिमांड आया था। फिर पूर्वांचल का डिमांड आया था। बिहार में मिथिला का डिमांड आया था, भोजपुर का डिमांड आया था। फिर आसाम में कामतापुर का डिमांड आया था, गोरखालैंड का डिमांड आया था, बोडोलैंड का डिमांड आया था। ये सब अभी भी चल रहा है, ये बात आपको पता होगा। आसाम में कार्बी आंगलोंग के लिए सेपरेट स्टेटहुड का डिमांड आया था, दीमाराजी के लिए सेपरेट स्टेटहुड का डिमांड आया था। फिर देखिए राजस्थान में थार डेजर्ट एरिया में मरु प्रदेश करके एक रीजन का डिमांड आया था। फिर गुजरात में सौराष्ट्र का, फिर मध्य प्रदेश में चले जाए तो बुंदेलखंड का आया था, बागेलखंड का आया था, विदर्भा रीजन का आया था, ये तो मध्य प्रदेश एंड महाराष्ट्र बॉर्डर में आता है। फिर छत्तीसगढ़ का जो सथेन रीजन है उधर गोंडवाना का डिमांड आया था। उड़ीसा का जो वेस्टर्न रीजन है उधर कौशल का डिमांड आया था। आंध्र प्रदेश का जो सथेन रीजन है उधर रायलसीमा का डिमांड आया था। कर्नाटका का कोस्टल रीजन वेस्टर्न साइड में तुलुनाडु का डिमांड आया था। फिर कोडगु का एक डिमांड आया था, ये भी कर्नाटका का सथेन साइड में है। तमिलनाडु के वेस्टर्न साइड में कोंगु नाडु का एक डिमांड आया था, इसके बारे में एक वीडियो भी पड़ा है चैनल में। तो इतने सारे रीजन में से अलग-अलग स्टेटहुड्स का डिमांड ऑलरेडी आया है दोस्तों। अब ये डिस्क्रिप्शन सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है दोस्तों। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, अगर एक सेपरेट स्टेट कार्व आउट करना है इंडिया के अंदर तो कौन-कौन से आर्टिकल्स में कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करना पड़ेगा। तो दोस्तों that's end of it. I hope आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.